Hey guys, how are you all. अब तक कि हमने अपने लास्ट वीडियोस के अंदर हमने देखा था पिछली वीडियो में, जैसे कि नेचर क्या है लॉ का और sources of law क्या हैं, उसमें हमने sources of law का मीनिंग देखा था, क्लासिफिकेशन देखी थी। आज की इस वीडियो में हम जो डिस्कस करने वाले हैं, जो sources of law थे उनमें से एक सोर्स है custom. Custom as a source of law किस तरह से है उसको हम आज की इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। चलिए अब देखते हैं कि इसके अंदर हम क्या-क्या चीज़ें डिस्कस करेंगे custom के अंदर। तो इसमें हम देखेंगे इंट्रोडक्शन होगी, custom क्या चीज़ है, custom का मीनिंग क्या है, custom की डेफिनेशन क्या है, क्या दी हुई हैं अलग-अलग जूरिस्ट के द्वारा, या फिर पोजीशन क्या है custom की अलग-अलग एंशियंट लीगल सिस्टम के अंदर, कब, या फिर कहें एक custom को एक्सेप्ट करने के लिए रीज़न क्या-क्या है, वो भी हम इस आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। और प्लेस ऑफ custom क्या है source of law के अंदर, यानी कि जितने भी source of law है उनके बीच में अगर custom की बात करें तो उसका प्लेस क्या है, कितनी इंपॉर्टेंट है वो। उसके बाद में प्रेजेंट पोजीशन की बात करेंगे, अ, custom की इन इंडिया के अंदर। उसके बाद में हम डिस्कस करेंगे कि कब एक custom है वो लॉ बन जाती है, या फिर कहें असेंशियल क्या है एक वैलिड, अ, custom के लिए, क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है जब वो एक custom कहला-, कहलाई जाती है। और टाइप ऑफ custom सबसे लास्ट में हम डिस्कस करेंगे कि कितने प्रकार की कस्टम्स हैं। तो इनमें से अगर कोई टॉपिक बीच में रह भी गया है तो वो वीडियो में बीच में कवर हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो देखनी है, अगर आपके लिए यूज़फुल है तो पूरी वीडियो देखें, और इस, और अगर इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना मत भूलिए लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन की अब अगर हम बात करें तो जैसे कि एक वर्ल्ड है उसके अंदर अलग-अलग सोसाइटीज़ हैं, डिफरेंट डिफरेंट सोसाइटीज़ हैं। तो इन सोसाइटीज़ के अंदर जो ह्यूमन को कंडक्ट है, ह्यूमन का जो कंडक्ट है उसको रेगुलेशन करने के लिए कुछ रूल्स की ज़रूरत पड़ती है। रूल किसी भी तरह के हो सकते हैं, जो कि ये ह्यूमन काइंड के जितने भी जो कंडक्ट्स हैं उनको रेगुलेशन करने के लिए, यानी कि सोसाइटी के अंदर किस तरह से रहना है, क्या करना है, क्या नहीं, तो उन सभी चीज़ों को यहाँ पर रेगुलेट करने के लिए कुछ रूल्स की ज़रूरत पड़ती है। तो इन रूल को भी हम यहाँ पे लॉ भी कह सकते हैं एक तरह से, जो कि एक सोसाइटी को रेगुलेट करते हैं। अब बात करें कि custom कब अराइज होती है, यानी कि custom अराइज कब होती है, जब कभी भी जो पीपल्स हैं वो गैदर होते हैं तो उस समय पर ऐसी कोई भी एसोसिएशन नहीं है पीपल्स की जो बिना किसी रूल के या किसी रेगुलेशन के यहाँ पर, अ, एग्जिस्ट कर सके परमानेंटली। यहाँ पर धीरे धीरे जैसे जैसे लोग इकट्ठे होंगे उनको कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली किसी न किसी डेफिनेट रूल की या फिर उनके यहाँ पर किसी लॉ की जो उनके राइट या ऑब्लिगेशन है उनको रेगुलेट कर सके उनकी ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर वो रूल्स और जो लॉ है वो सेट किए जाते हैं अलग-अलग सोसाइटीज़ के अंदर।
तो ये था एक मतलब बेसिक। अब देखते हैं कि जो लॉ है जो कि बेस्ड है किन के ऊपर, custom के ऊपर, तो उसे हम क्या कहते हैं, कस्टमरी लॉ, यानी कि वो एक तरह से कस्टमरी लॉ कहलाया जाता है। और ये जो custom है वो एक फ्रूटफुल source of law है, या फिर हम कहें तो ये एक तरह से ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ लॉ है, यानी कि सबसे oldest source of law custom को ही यहाँ पर माना जाता है। अब जिस तरह से एक स्टेट के अंदर लॉ होता है, सेम उसी तरह ही सोसाइटी के अंदर कस्टम्स होती हैं, यानी कि जो काम एक स्टेट के अंदर लॉ करता है वही काम एक सोसाइटी के अंदर वहाँ की जो कस्टम्स होती हैं वो करती हैं। यानी कि जो लॉ है वो बड़े लेवल पर स्टेट पर माना गया है, custom है वो सोसाइटीज़ के अंदर प्रिवेल करती है। यानी कि यहाँ पर अगर custom की बात करें तो वो society society to society differ करती है। एंशिएंट टाइम के अंदर जो सोसाइटीज़ होती थी वो custom से ही शुरू हुई थी। धीरे धीरे करके जैसे जैसे टाइम स्पेंड हुआ, जैसे जैसे टाइम बीता, तो वो एक तरह से लॉ में कन्वर्ट होती गई और वहाँ पर एक तरह से लीगल सिस्टम है वो अडॉप्ट कर लिया गया बाय द स्टेट्स. तो चलिए अब देखते हैं कि custom क्या होती है। तो यहाँ पर जो custom क्या है, ये किस तरह से इवॉल्व हुई, तो उन चीज़ों को यहाँ पर समझने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर एक जूरिस्ट हैं हॉलैंड, उसके एक एग्जाम्पल को देखते हैं। फिर उसी एग्जाम्पल के थ्रू हमें पता चलेगा किस तरह से custom है वो इवॉल्व होती है। तो हॉलैंड क्या कहते हैं कि custom किस तरह से बनती है, ये उसी तरह का एक तरीका है या मोड है जिसके अंदर एक किसी लॉन के अंदर, जैसे कि लॉन है, इसके अंदर एक रास्ता बनता है, यानी कि एक पैथ बनता है। सेम उसी तरह से ही एक custom है वो इवॉल्व होती है। ये किस तरह से होता है, फॉर एग्जांपल अगर कोई व्यक्ति, पार्टिकुलर पर्सन है यहाँ पर, वो किसी दूसरे व्यक्ति से यहाँ पर पूछता है कोई डायरेक्शन किस कहीं जाने की, या बाय द वे अपनी ही किसी मतलब कन्वीनियंस के लिए यहाँ से इस पार्टिकुलर वे से, मतलब बाई फॉर एग्जांपल यहाँ पर पहले ग्रास हुआ करती थी, घास यहाँ पर फुल थी इस लॉन के अंदर, तो वो यहाँ पर इस वजह से अपनी कन्वीनियंस के लिए, अपनी सुविधा के लिए एक बार चला जाता है या किसी की डायरेक्शन से वो यहाँ से इस रास्ते से निकल जाता है। ठीक है, वो यहाँ पर विदाउट एनी रीजन है या एक्सीडेंटली है, जैसे भी कहें, वो यहाँ से एक बार निकल गया। और अगर बार बार अगर कोई और व्यक्ति आए, वो इसी सेम रास्ते को फॉलो करता है और एक लंबे टाइम ऑफ पीरियड के लिए यहाँ से बार बार कोई जाता है, कोई आता है, फिर कोई जाता है, फिर कोई आता है, ठीक है, अगर ये प्रोसेस एक लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए चलता रहता है तो यहाँ पर एक तरह से जैसा कि आप ये देख रहे हैं, इस तरह का एक रास्ता बन जाता है, या कहें इस तरह से एक रास्ता बन जाता है और इसके चारों तरफ है जो ग्रास उगी रहती है। तो ये एक तरह से रास्ता बन गया जो कि कैसे बना है, एक्सीडेंटली बार बार यूज़ करने के दौरान। यहाँ पर इसके पीछे का कोई पार्टिकुलर मोटिव नहीं है, लेकिन यहाँ पे कन्वीनियंस है एक तरह की, जो कि अच्छी लगी है उनको। तो सेम इसी तरह से या इन सिमिलर प्रोसेस के थ्रू या कहें हम एक्सीडेंटली है वो custom क्रिएट होती हैं। तो यहाँ पर जो custom का जो प्रोसेस है वो भी एकदम आइडेंटिकल है इसकी तरह ही। जैसे फॉर एग्जांपल कहें तो अगर कोई एक्ट है, एनी काइंड ऑफ एक्ट, किसी भी तरह का कोई भी एक्ट है, अगर वो गुड है क्या है वो एक्ट? गुड है या फिर बेनिफिशियरी है किसी के लिए। अगर वो एक्ट बार बार प्रैक्टिस में लिया जाता है लोगों के द्वारा और, और जितने भी पीपल हैं वो इस एक्ट को करने के लिए एग्री हैं, तो वो एक्ट अगर बार बार एक साइकिल के अंदर, एक टाइम पीरियड के अंदर बार बार यूज़ होता है, जिस तरह से कि ये जो लोन के अंदर ये पैथ है जो लोगों के द्वारा यूज़ हो रहा था, तो उस कंडीशन के अंदर जो फ्रीक्वेंटली जो ये बार बार में यूज़ किया जा रहा है, तो ये जो कॉन्टीन्यूस प्रोसेस है for a long period of time, ये उस सोसाइटी के अंदर वो उस एक्ट को एक तरह की आइडेंटिटी बना देता है, यानी कि वो एक्ट है धीरे धीरे एक custom में बदल जाता है। और फिर ये जो एक्ट है धीरे धीरे जनरेशन बाय जनरेशन एक दूसरे के द्वारा एक्सेप्ट, एक्सेप्ट है जो किया जाता है और इसको फॉलो किया जाता है जब एक लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, तो इस तरह से जो एक custom है वो क्या होती है, इवॉल्व्स होती है। तो ये एक प्रोसेस है कि जब एक custom है वो किस तरह से इवॉल्व होती है, या फिर कहें कि क्या है custom, what is the custom, तो वो भी हम इसे कह सकते हैं। यानी कि custom वही एक्ट जो बेनिफिशियरी है, गुड है, वो यहाँ पर एक तरह से बार बार जब फ्रीक्वेंटली एक लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए यूज़ होता है तो वो यहाँ पर custom कहलाया जाता है। चलिए अब बात करते हैं custom के मीनिंग की, यानी कि जो वर्ड custom है उसका मीनिंग क्या है। वैसे तो हमने जो custom वर्ड है उसका मीनिंग है जो अपने इस वीडियो में हमने पीछे डिस्कस कर लिया, लेकिन आप देखते हैं कि जो custom वर्ड है कौन कौन सी लैंग्वेज के किस किस वर्ड से लिया गया है। तो सबसे पहले बात करें वर्ड custom की, तो फ्रेंच लैंग्वेज के ये कॉस्ट्यूम वर्ड से लिया गया है। दूसरी लैंग्वेज है लैटिन, लैटिन के ये कौन से वर्ड से लिया गया है, ये लिया गया है कॉन्स्टिट्यूडो से, या फिर थर्ड कहें तो ये वर्ड लिया गया है कॉन्स्टिट्यूटस से। यानी कि अलग-अलग जूरिस्ट है वो इसके जो वर्ड की ओरिजिन को अलग-अलग लैंग्वेजेस के अलग-अलग वर्ड से मानते हैं। वहीं पर अगर हम हिंदी में custom वर्ड को लें तो custom क्या कुछ है क्या कुछ नहीं है, तो हिंदी में हम custom कहें तो ये हो सकती है कोई व्यवहार, कोई रीति, कोई रिवाज है या फिर कोई रस्म है। यानी कि हिंदी लैंग्वेज में अगर हम बात करें तो ये जो custom वर्ड है इसका मीनिंग होता है कोई किसी तरह का व्यवहार हो गया, कोई रीति रिवाज है या रस्म है जो कि एक पार्टिकुलर सोसाइटी के द्वारा फॉलो की जाती है, तो उसे हम यहाँ पर वहाँ की है जो कस्टम्स कहते हैं। अब उसके बाद में देखते हैं कि लिटरली मीनिंग क्या है यहाँ पर जो custom वर्ड है उसका। लिटरली मीनिंग के अंदर यहाँ पर या ग्रामेटिक कहें या ऑर्डिनरी मीनिंग, मीनिंग कहें यहाँ पर, तो उसके अंदर हमें कह सकते हैं कि ये किसी तरह के ट्रेडिशंस हैं, किसी तरह की प्रैक्टिसेस हैं या यूजेस, ऑब्जर्वेशंस, ऑब्जर्वेंस, कोई वे या फिर कोई कन्वेंशन है, कोई रिचुअल्स हैं या प्रोसीजर है कोई जो सोसाइटी के द्वारा फॉलो किए जाते हैं, कोई सेरेमनी है या फिर कोई यूजुअल्स हैं या फिर कोई रीत्स हैं जो कि एक पार्टिकुलर सोसाइटी के द्वारा फॉलो की जाती हैं। तो ये यहाँ पर कुछ ग्रामेटिकली नाम हैं जी दिए गए हैं जो कि custom को यहाँ पर लिटरली तौर पर इन नामों से भी जाना जा सकता है। तो इसके बाद में नेक्स्ट देखते हैं कि जो वर्ड custom है उसकी डेफिनेशन क्या है। डेफिनेशन की बात करें तो यहाँ पर अलग अलग जूरिस्ट ने अलग अलग डेफिनेशन दी है। तो सबसे पहले हम देखते हैं सालमंड के अकॉर्डिंग। वैसे डेफिनेशन में समझाने वाला कुछ नहीं है, लेकिन जस्ट इनको रीड आउट कर लें कि सालमंड क्या कहता है कि custom क्या है, एक एम्बॉडीमेंट है उन प्रिंसिपल्स की जो कि कमांडेड करते हैं themselves to the national conscious conscience को। किस तरह से? As a principle of just and public utility. Just and public utility के तौर पर इसको क्या करते हैं, कमांड करते हैं। तो वो क्या होगी, custom. ये हो गया इसके सालमंड के अकॉर्डिंग इसका मीनिंग। नेक्स्ट जूरिस्ट आते हैं ऑस्टिन। ऑस्टिन क्या कहते हैं कि अकॉर्डिंग टू द ऑस्टिन क्या है कि custom एक रूल ऑफ कंडक्ट है जो कि गवर्न करता है या ऑब्जर्व करता है स्पॉन्टेनियसली, मतलब अपने आप ही जो एक कंडक्ट को गवर्न करता है, न कि in the pursuance of a law set by the political superior, न कि किसी पॉलिटिकल सुपीरियर की जो लॉ सेट किए गए हैं उनकी परसुएंस के अंदर। तो ये सालमंड ऑस्टिन हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट जूरिस्ट है एलन। एलन क्या कहते हैं कि custom एक लीगल एंड सोशल फेनोमेनन है। क्या है ये? एक लीगल और सोशल फेनोमेनन जो कि ग्रो अप होता है by the force of inherent in the society, society के इनहेरेंट के अंदर, and force partly of the reason and necessity. कहीं कहीं पर उसके अंदर रीजन भी होता है और कहीं कहीं पर उसके अंदर नेसेसिटीज भी हैं, and partly of a suggestion and limitation. तो इस तरह से है जो एलन ने है वो custom को डिफाइन किया है। वहीं पर हॉलैंड क्या कहता है, हॉलैंड डिफाइन करता है custom को as a generally observed course of conduct, course of conduct generally observe. ठीक है, ये होगी हमारी हॉलैंड की डेफिनेशन। आई होप कि आपको ये चारों डेफिनेशन है वो अच्छे से समझ में आई होंगी। अब बात करते हैं पोजीशन ऑफ custom की in various ancient legal system के अंदर। अगर हम most of the legal system इस वर्ड का देखें तो particularly in ancient legal system की बात करें तो वहां पर जो कस्टम्स हैं उन्होंने एक बहुत ही एक्सट्रीमली स्पीशियल रोल है वो प्ले किया गया है in the as a source of law के तौर पर। वहीं पर अगर हम बात करें तो जो हिंदू लॉ है, एंशिएंट हिंदू लॉ है, उसको मॉडलिंग करने के अंदर जो custom है उनका बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है।
अलग अलग जूरिस्ट ने अलग अलग अपने अपने तरीके से या कोई राइटर्स हैं, उन्होंने इसको एक्सप्लेन किया है। उसके बाद में हम देखते हैं कि जो स्मृतिज़ हैं वो क्या कहती हैं कि स्मृति कहती हैं कि स्ट्रांगली रिकमेंड क्या करती हैं कि जो custom है वो फॉलोड किए जाने चाहिए। ये यहाँ पर स्मृतिज़ कहती हैं जो कि हिंदू लॉ के अंदर ही आती हैं। उसके बाद में आता है मनु। मनु डिक्लेयर करती है कि अगर कोई किंग है, उसको अगर कोई भी केस डिसाइड करना है या जितने भी केसेस अगर उनको डिसाइड करने हैं तो वो वहाँ की जितनी भी लोकल यूजेस हैं उनके अकॉर्डिंग वो केसेस हैं वो डिसाइड किए जाएंगे। ये यहाँ पर मनु कहता है। उसके बाद में आता है याज्ञवल्क्य। ये क्या कहता है कि जब कोई कंट्री कॉन्कर्ड की जाती है किसी भी किंग के द्वारा या किसी भी अदर कंट्री के द्वारा, तो उस टाइम उस कंट्री के अंदर जो पार्टिकुलर custom यूजेस या फैमिली ट्रेडिशंस हैं जो फॉलो किए जा रहे थे, वो उस कॉन्कर्ड के बाद में यानी कि उस जीत के बाद में भी एज it is जैसे कि पहले फॉलो किए जा रहे थे उसी के तरह ही उनको बाद में फॉलो किए जाएंगे। इसी तरह से अगर आगे बात करें तो हम ब्रिटिश रिजाइम की बात करें तो उस समय भी जो जो लोकल custom थी उनको बहुत ज़्यादा अहमियत दी है। यहाँ पर custom को या लोकल कस्टम्स को सेव करने में भी जब भी लॉ एनेक्ट किए जाते थे उस समय वहाँ की लोकल कस्टम्स को देखा जाता था। उसके बाद में जैसे बात करें हम मुस्लिम लॉ की, तो उसमें भी custom का एक महत्वपूर्ण रोल है। और वहीं पर अगर हम रोमन लॉ की बात करें तो रोमन लॉ में भी जो custom ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है जो अदा किया है। और इंग्लैंड में भी यहाँ पर कस्टम्स का काफ़ी हद तक यहाँ पर इंपॉर्टेंस मानी गई है। तो ऑल ओवर कहें तो हम कस्टम्स को की इंपॉर्टेंस को हम कहीं पर भी डिनाई नहीं कर सकते। Custom एक as a source of law के तौर पर यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इसीलिए हम आज वीडियो में हम custom को यहाँ पर specially as a source of law के तौर पर अलग अलग वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं। अब इसके बाद में आता है reason for acceptance of a custom. यहाँ पर custom है जो उनको एक्सेप्ट करने के पीछे का रीज़न क्या है, तो यहाँ पर अलग अलग जूरिस्ट ने अलग अलग रीज़न दिए गए हैं। सबसे पहले हम देखते हैं सालमंड का क्या रीज़न है इसके पीछे इसके पीछे। तो यहाँ पर सालमंड ने है जो दो रीज़न पॉइंट आउट किए हैं। फर्स्ट रीज़न क्या कहता है कि custom है जो फ्रीक्वेंटली एम्बॉडीमेंट होती है उन प्रिंसिपल की जो कि कमांडेड करते हैं themselves to the national conscience as a principle of justice and public utility public utility. I think ये लाइन आपको याद होनी चाहिए। हमने पीछे अभी अभी डेफिनेशंस के जो स्लाइड थी उसमें भी इस इन्हीं लाइन को हमने डिस्कस किया था। तो एक रीज़न तो ये हो गया सालमंड के लिए, और दूसरा जो सेकंड रीज़न है वो क्या है कि ये एक रैशनल एक्सपेक्टेशन है of its continuance in the future, यानी कि जितनी भी ये कस्टम्स हैं जो कि फ्रीक्वेंटली यूज़ की जा रही हैं, तो यहाँ पर एक आशा है, एक रैशनल एक्सपेक्टेशन है कि वो एक फ्यूचर टाइम में भी इसी तरह से कंटिन्यूसली है जो सबके द्वारा यूज़ की जाएगी। तो ये यहाँ पर दो रीज़न दिए गए हैं सालमंड के द्वारा इसको एक्सेप्ट करने के लिए।
उसके बाद में अगर हम कीटोन की बात करें तो यहाँ पर उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया है कि अगर कोई भी custom है उसको as a source of law के तौर पर उसको अगर एडमिशन किया जाए, एडमिट किया जाए, तो वहाँ पर क्या देखना पड़ेगा कि दैट बिफोर द स्टेट जो ऑर्गन्स है वो आउट अंडर टू करते हैं द टास्क ऑफ फ्रेमिंग लॉ। कोई भी फ्रेमिंग लॉ है किसी कम्युनिटी के लिए उसको यहाँ पर बनाना है, तो इन दिस केस में अगर this was done by the people themselves, अगर वो लोगों के द्वारा खुद ही कर लिया जाता है, and the rule elaborated by the habit were enforced in the process popular courts. तो यहाँ पर कीटोन क्या कहता है कि जो पीपल है, लोग हैं, उनके खुद के द्वारा ही अगर कोई लॉ कर लिया जाता है तो यहाँ पर जो जब भी कोई ऑर्गन है, स्टेट ऑर्गन है, लॉ मेकिंग के टास्क के दौरान उन जो भी पॉपुलर कोर्ट्स के द्वारा यहाँ पर वो हैबिट इन्फोर्स की जा रही है तो उनको यहाँ पर ध्यान में रखना चाहिए। तो इस आधार पर यहाँ पर जो भी सोर्स ऑफ तौर, source of law के, sources of law के तौर पर अगर हम custom की बात करें तो यहाँ पर कीटोन ने उसके बारे में ये चीज़ें कही हैं। अब उसके बाद में आता है नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या कहता है कि place of custom among the source of law. Source of law के केस के अंदर अगर custom की बात करें तो उसका क्या यहाँ पर प्लेस है, तो इसके लिए यहाँ पर डाइवर्जन है अलग अलग जूरिस्ट की ओपिनियन के अंदर with regard to the place, यानी कि कोई जूरिस्ट कुछ कहता है, कोई जूरिस्ट कुछ कहता है। तो यहाँ पर हमने दो जो व्यू लिए गए, एक तो हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ लॉ का व्यू, एक एनालिटिकल स्कूल ऑफ लॉ का व्यू। तो यहाँ पर हम पहले बात करते हैं हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ लॉ का व्यू क्या कहते हैं। तो हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ लॉ के अंदर हम बात करें तो सेविग्नी और जेरेमी जर्मन हिस्टोरिकल स्कूल है, वो क्या कहते हैं यहाँ पर custom के जो प्लेस के बारे में है sources of law के अंदर, तो वो क्या कहते हैं कि ये एक authoritative law, source of law है। कौन कहते हैं ये? सेविग्नी एंड हिस्टोरिकल स्कूल्स। अब वहीं पर अगर हम बात करें एनालिटिकल स्कूल की, वो क्या कहते हैं कि जो ये ऑस्टिन है एनालिटिकल स्कूल के जो फाउंडर, वो क्या कहते हैं कि not authoritative source of law. वो यहाँ पर कस्टम्स को authoritative source of law, law नहीं मानते। जैसा कि हम ऑस्टिन की जब थ्योरी पढ़ते हैं तो उसमें हमें बार बार यहाँ पर सोवरन का जिक्र आता है, तो वो ये ज़्यादातर सोवरन, सोवरन की या फिर कमांड एज ए लॉ के तौर पर, ज़्यादा बिलीव करते हैं एनालिटिकल स्कूल के अंदर। तो यहाँ पर ना ही तो जो सेविग्नी का हम अगर कहीं व्यू है तो उसको यहाँ पर, अ, एक्सेप्ट नहीं किया कर सकते एज ए, ना ही ऑस्टिन को। यानी कि यहाँ पर अलग अलग जो भी जूरिस्ट हैं या स्कूल्स हैं उन्होंने अलग अलग अपने अपने जो भी रा-, विचार हैं, ओपिनियन है वो दिए हैं। तो इस आधार पर हमने इसकी यहाँ पर देखा है प्लेस क्या है custom का। वहीं पर यहाँ पर ऑस्टिन ने क्या बात किया है कि जो so called English customary law है वो क्या है, प्योरली एक इन्वेंशन ऑफ इंग्लिश जजेस की, इंग्लिश जजेस की इन्वेंशन माना है यहाँ पे। अब देखते हैं कि प्रेजेंट पोजीशन क्या है custom की इंडिया के अंदर। मॉडर्न टाइम के अंदर जो लेजिस्लेशन है उसका जो क्या है कि most important source of law माना जाता है इसको, मोस्ट इम्पोर्टेंट, ठीक है। लेकिन फिर भी इम्पोर्टेंस ऑफ custom है उसको यहाँ पर डिमिनिश नहीं किया जा सकता, उसको मना नहीं किया जा सकता। इंडिया के अंदर फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो custom है जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस है, वो उसने यहाँ पर एक्वायर कर रखा है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो आर्टिकल 25 है, 26 है और 28 है कॉन्स्टिट्यूशन की, वो इनडायरेक्टली यहाँ पर कहीं ना कहीं गारंटी करती है इस कस्टम्स की या कस्टमरी जो प्रैक्टिसेस हैं उनकी कम्युनिटी के अंदर एक तरह की प्रोटेक्शन की गारंटी देती है। और लेकिन ये यहाँ पर उन कस्टम्स को यहाँ पर प्रोटेक्शन देती हैं जो कि रेपुग्नेट नहीं करती कुछ किस कंसेप्ट को, सेकुलरिज्म और डेमोक्रेटिक सोशलिज्म का जो कंसेप्ट है उनके खिलाफ नहीं होनी चाहिए, ये उन कस्टम्स को यहाँ पर प्रोटेक्शन देती हैं ये आर्टिकल। और यहाँ पर हिंदू लॉ की बात करें तो यहाँ पर बहुत सारी कस्टम्स हैं जिन्होंने यहाँ पर एज ए लॉ के अंदर काफ़ी लॉ बनाने में काफ़ी यहाँ पर इम्पैक्ट डाला है, जैसे कि मैरिज के रिगार्डिंग लॉ है, अडॉप्शन के रिगार्डिंग है या सक्सेशन के रिगार्डिंग है। तो इस तरह के जितने भी लॉ बनाए गए हैं तो उसके अंदर यहाँ पर कस्टमरी फीचर है जो ओल्ड हिंदू लॉ के, उनको यहाँ पर कंसिडर किया गया है और वो आज भी सोशल रिफॉर्मेशन के लिए यहाँ पर यूजफुल हैं।
अब इसके बाद में देखते हैं कि कब एक custom है वो लॉ बनती है, यानी कि यहाँ पर जो अलग अलग जूरिस्ट हैं उनका इसके रिगार्डिंग या जो अलग अलग स्कूल है उनका इसके रिगार्डिंग क्या व्यू है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक कंट्रोवर्सी है कि वेदर जो एक custom है वो क्या ऑलरेडी एक लॉ है या फिर उसको इंडिपेंडेंटली एक जुडिशियल रिकॉग्निशन के तौर पर उसको रिकॉग्नाइज़ किया जा सकता है, और अगर वो ऑलरेडी एक लॉ नहीं है तो कब उसे लॉ के तौर पर रिकॉग्नाइज़ किया जाएगा। तो ये जो क्वेश्चंस हैं वो अलग अलग जूरिस्ट से अपने पॉइंट ऑफ व्यू से डिफर करते हैं। तो आज तो अब हम देखते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से जो स्कूल्स हैं इन्होंने अपने अपने व्यू दिए हैं। तो यहाँ पर दो स्कूल्स हैं, हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ लॉ के व्यू हैं यहाँ पर इसके रिगार्डिंग, और सेकंड है एनालिटिकल स्कूल के व्यू। तो यहाँ पर हम पहले करते हैं हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ लॉ का view. Historical school of law में क्या कहते हैं कि जो writer historical school of law से बिलोंग करते हैं वो कहते हैं कि custom क्या है, एक लॉ है पर से, यानी कि अपने आप में वो एक लॉ है। यहाँ पर स्कूल के अकॉर्डिंग लॉ को किसी भी स्टेट की कोई भी रिकॉग्निशन है उसकी ज़रूरत नहीं है एक लॉ बनने के लिए। तो ये हिस्टोरिकल स्कूल custom के बारे में कहते हैं। हिस्टोरिकल स्कूल्स के व्यू के अकॉर्डिंग क्या है कि जो लॉ है वो क्या है, एक प्रोडक्ट है किसका, ऑफ नॉर्मल फोर्स जो कि एसोसिएटेड है विद द जिस्ट। जिसका मतलब यहाँ पे क्या है, स्पिरिट। स्पिरिट किसकी, ऑफ पीपल, लोगों की स्पिरिट। जैसे कि आप जैसे, जैसे ही हम जो हिस्टोरिकल जो स्कूल ऑफ लॉ है उसको यहाँ पर आप डिस्कस करेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि जो सेविंगनी हैं जूरिस्ट उनके द्वारा एक कंसेप्ट दिया गया है, यानी कि वो जिस नाम से एक कंसेप्ट है उस कंसेप्ट के से ही ये जो जिस्ट वर्ड है वो लिया गया है, यानी कि people, spirit of the people. तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि जो स्पिरिट है ऑफ ईच पार्टिकुलर पीपल की, उसको यहाँ पर एज ए custom के साथ में इस एसोसिएटेड किया गया है, जो कि नॉर्मल फोर्स का एक प्रोडक्ट है। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद में देखते हैं कि पुस्ता, जो कि हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ लॉ के ही एक जूरिस्ट हैं, वो क्या कहते हैं। उनके अकॉर्डिंग जो custom क्या है, केवल वो एक ओनली सेल्फ सफिशिएंट या इंडिपेंडेंट ही नहीं है of legislative authority, but was a condition. बल्कि ये क्या है, एक कंडीशन है। कंडीशन किसके लिए? ऑल साउंड लेजिस्लेशन, यानी कि जितने भी साउंड लेजिस्लेशन है उनके लिए एक तरह से ये एक कंडीशन भी है। वहीं पर सर हेनरी मैन हैं, उन्होंने भी इसी सेम प्रिंसिपल को है वो एग्री किया है। अब उसके बाद में देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है एनालिटिकल स्कूल का व्यू। एनालिटिकल स्कूल के व्यू की बात करें तो यहाँ पर ऑस्टिन है जो एनालिटिकल स्कूल के एक जूरिस्ट हैं, मेन जूरिस्ट कहें यहाँ पर उनको। वो डिफाइन क्या करते हैं लॉ को as a command of sovereign के तौर पर। तो उनके लिए जो लॉ प्रॉपरली सो कॉल्ड है वो क्या है, ओनली जो कि कम होता है कहाँ से, from the direct directly from the sovereign या फिर किसी एक एजेंसी से जिसको सॉवरन ने यहाँ पर डायरेक्ट किया है, ऐसे किसी भी रूल ऑफ लॉ को यहाँ पर ले डाउन करने के लिए। तो वही यहाँ पर लॉ है। ऑस्टिन के विजन के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो यहाँ पर जितने भी अनरिटन लॉ हैं, इंक्लूडिंग उनमें custom भी इंक्लूड है, उनको यहाँ पर जो ऑस्टिन है वो एक लॉ की जो कैटेगरी है उससे यहाँ पर वो एक्सक्लूड करता है। ऑस्टिन के अकॉर्डिंग custom है वो लॉ कब बनती है, जब कोर्ट ऑफ जस्टिस के द्वारा उनको किसी भी डिसीजन में एक तरह की कोई रिकॉग्निशन मिल जाती है, उसके बाद में है जो custom यहाँ पर ऑस्टिन के अकॉर्डिंग लॉ मानी जाती है। वहीं पर अगर बात करें तो custom है जो ऑस्टिन के लिए सिर्फ source of law है, न कि लॉ इटसेल्फ, यानी कि अपने आप में है जो लॉ नहीं माना जाता ऑस्टिन के द्वारा। वहीं
अब देखते हैं हम लोग essentials of valid custom. Valid custom होने के लिए क्या क्या असेंशियल चाहिए। एक custom क्या होती है, एक रूल होता है जो कि एक पार्टिकुलर फैमिली या एक पार्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट या किसी स्टेट के अंदर जब बार बार यूज़ किया जाता है तो वो एक लॉन्ग यूजेज की वजह से एक custom बन जाती है। ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि जो प्रत्येक custom है उसके पीछे एक लीगल फोर्स हो। तो यहाँ पर कुछ एक कंडीशंस दी गई हैं जिनके आधार पर हम कह सकते हैं कि ये पार्टिकुलर जो custom है वो एक वैलिड custom है। तो देखते हैं वो कौन कौन सी कंडीशन है। सबसे पहली कंडीशन क्या है कि custom मस्ट बी एंशियंट, यानी कि एक इमेमोरियल टाइम से है जो custom होनी चाहिए। तो अब इस custom को हम एंशियंट कब कहेंगे, कब एक custom को एक एंशियंट माना जाता है? जब उस custom के ओरिजिन का किसी को भी पता ना हो, यानी कि ह्यूमन माइंड की जो मेमोरी है उसके आधार पर हम ये नहीं बता सकते कि ये जो पार्टिकुलर custom है उसका ओरिजिन कब हुआ।
तो हम उस केस के अंदर हम कह सकते हैं कि वो पार्टिकुलर custom वो क्या है, एंशिएंट है, यानी कि वो बहुत ही लंबे समय से चली आ रही है, एक लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम है जो उसे हो चुका है लोगों के द्वारा फॉलो करते हुए, तो हम उस केस के अंदर उस custom को यहाँ पर एंशिएंट कह सकते हैं। उसके बाद में सेकंड पॉइंट आता है कि कॉन्टीन्यूअस होनी चाहिए, यानी कि custom must be continuous. Continuous का क्या मतलब है कि वो custom जो कि इमेमोरियल टाइम से चली आ रही है वो विदाउट किसी इंटरप्शन के चली आ रही है, बिना किसी इंटरप्शन के, या फिर कहीं कोई इंटरवेनिंग उसके अंदर ब्रेक नहीं आया किस लोगों के द्वारा, यानी कि कभी पीपल ने उस पार्टिकुलर custom को बीच में कहीं पर फॉलो करना छोड़ा नहीं है, यानी कि वो इमेमोरियल टाइम से जब से उसका ओरिजिन हुआ है तब से वो बिना किसी इंटरप्शन के कॉन्टीन्यूसली लोगों के द्वारा फॉलो की जा रही है, वो एग्जिस्टेंस में है, तो उस केस में हम उसे वहाँ पर उस पार्टिकुलर custom को यहाँ पर कॉन्टीन्यूस नेचर की कह सकते हैं। उसके बाद में आता है नेक्स्ट पॉइंट की custom है वो क्या होनी चाहिए, रीजनेबल होनी चाहिए, यानी कि कोई भी एक अनरीजनेबल custom है तो उस केस के अंदर हम उस केस, उस पार्टिकुलर custom को एक वैलिड custom नहीं कहेंगे। तो यहाँ पर रीजनेबलनेस है वो अलग-अलग कम्युनिटी के आधार पर अलग-अलग डिपेंड करती है। तो ये पॉइंट है रीजनेबलनेस का। उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट आता है कि it must not be immoral. तो यहाँ पर कोई पार्टिकुलर एक फिक्स्ड या एक फिक्स्ड टेस्ट नहीं है कि ये जो पार्टिकुलर जो custom है वो मॉरल है या मॉरल है। ये पार्टिकुलर जो custom की मॉरलिटी है वो सोसाइटी टू सोसाइटी डिफर करती है, यानी कि उस सोसाइटी या उस कम्युनिटी की सेंस के आधार पर हम उसको जज कर सकते हैं कि ये पार्टिकुलर custom है वो मॉरल है या इमोरल है। तो इस तरह से हम इमोरल custom को यहाँ पर एक वैलिड custom नहीं कह सकते। उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट आता है कि it must not be contrary to the justice and equity और पब्लिक पॉलिसी, यानी कि जो पब्लिक पॉलिसी है, जस्टिस है, इक्विटी है, इनकी कॉन्ट्ररी नहीं होनी चाहिए वो पार्टिकुलर custom. तो उस केस में हम उसे यहाँ पर वैलिड custom मानते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि it must not be contrary to the statutory law, यानी कि जो भी एक्सप्रेस लॉ बनाए गए हैं किसी भी स्टेट के द्वारा, वो custom उस लॉ के कन्फ्लिक्ट में नहीं होनी चाहिए, यानी कि उस पार्टिकुलर लॉ को या तो ओवर रूल ना करती हो या फिर वॉयलेशन ना करती हो, इस तरह की कोई custom है तो वो वहाँ पर वैलिड मानी जाएगी। अगर कोई custom है उस पार्टिकुलर स्टैट्यूटरी लॉ के खिलाफ है तो यहाँ पर हम उसे वैलिड custom नहीं कहेंगे। तो ये एक वैलिड custom होने के लिए कुछ असेंशियल्स हैं जो कि अभी अभी हमने डिस्कस किए हैं शॉर्ट में। अब इसके बाद में आती है काइंड्स ऑफ द custom, या कहें हम टाइप, यानी कि custom किस किस प्रकार की होती है। तो यहाँ पर जैसे हम टाइप की बात करें तो जितनी भी custom है तो उनको लॉ फोर्स के आधार पर यहाँ पर टू काइंड में इनको डिवाइड किया गया है। उनमें से पहला काइंड क्या कह सकते हैं कि जो कि ऑपरेटिव है पर से अपने आप में as a binding rule of law. किस तरह से? As a binding rule of law, जो कि इंडिपेंडेंटली, जो कि इंडिपेंडेंट है बिना किसी, किसी भी एग्रीमेंट से, जो कि अदर पार्टी से, जो कि उसके सब्जेक्ट है उनसे। और सेकंड काइंड कौन सा है custom का, जो कि ऑपरेट होती है only indirectly through the medium of the agreement या फिर कोई एक्सप्रेस या इम्प्लाइड किसी भी तरह का एग्रीमेंट हो उनसे, मतलब इनडायरेक्टली उनसे ऑपरेट होती है। इनको जो इंडिविजुअल के द्वारा एक कन्वेंशनल लॉ के तौर पर इसको, मतलब उन पार्टीज के बीच में कन्वेंशनल लॉ के तौर पर इनको अडॉप्ट किया जाता है। तो ये दूसरे प्रकार की है, यानी कि यहाँ पर दो प्रकार की हमने जो कस्टम्स हैं वो देख लिए हैं। चलिए ये देखते हैं कि वो दोनों के दोनों कौन कौन सी काइंड है। तो पहला काइंड है लीगल custom. लीगल custom वो है जो कि पर से एक बाइंडिंग रूल है जिनके पीछे। और सेकंड कौन सी है? conventional custom. तो ये दो प्रकार की custom है। सबसे पहले देखते हैं लीगल custom. लीगल custom कौन सी है? लीगल custom का मतलब यहाँ पर क्या है कि वो जिनके पीछे एक लीगल अथॉरिटी है वो क्या है? एब्सोल्यूट है, जो कि अपने आप में एक फोर्स ऑफ लॉ पोजेस करती है, उसे हम यहाँ पर लीगल custom कहते हैं। ये custom है जो केवल रिकॉग्नाइज कर नहीं की जाती बल्कि इनके पीछे एक लॉ फोर्स भी होता है, यानी कि एनफोर्स की जाती है लॉ के द्वारा, उन्हें हम यहाँ पे लीगल custom कहते हैं। जैसे कि रूल ऑफ प्रिएम्पशन है एक मोहम्मदन लॉ के अंदर, वो इसका एक लीगल custom का एग्जांपल है एक तरह से। और लीगल custom को यहाँ पर फर्दर दो काइंड में डिवाइड किया गया है, एक है लोकल कस्टम्स और दूसरी है general custom. तो यहाँ पर लोकल custom का मतलब क्या है कि वो कस्टम्स जो कि पार्टिकुलर किसी लोकेलिटी के अंदर एग्जिस्ट करती हैं, किसी डिस्ट्रिक्ट के अंदर या किसी तहसील या विलेज के अंदर एग्जिस्ट करती हैं, उनको हम यहाँ पर लोकल कस्टम्स कहते हैं, जो कि उन पार्टिकुलर एरिया के जो लाइक पर्सनस हैं उनको गवर्न करती हैं। और जो सेकंड है यानी कि general custom, वो क्या है, वो प्रिवेल करती है throughout the entire realm के अंदर, यानी कि बहुत बड़े एरिया के अंदर जो कि प्रिवेल हैं, यानी कि इनके लिए किसी भी तरह की कोई लिमिट्स नहीं है किसी एनी लोकेलिटी के अंदर, यानी कि किसी पार्टिकुलर लोकेलिटी के अंदर ये प्रिवेल नहीं करती है, एक बड़े तौर पर हैं, तो इसलिए इनको यहाँ पर general custom कहा जाता है। ये होगी बड़े एरिया के लिए, ये होगी किसी छोटा लोकेलिटी के लिए, यानी कि पार्टिकुलर लोकेलिटी के लिए। तो ये थी लीगल। अब बात करते हैं conventional custom. conventional custom को यहाँ पर हम सालमंड के शब्दों में समझते हैं। सालमंड कन्वेंशन custom के लिए क्या कहते हैं कि conventional custom is one whose authority is a conditional, conditional है जिसकी अथॉरिटी किसके ऊपर, on its acceptance and incorporation in the agreement between the parties to the To be bound by it, यानी कि उन पार्टीज़ के बीच में जो कन्वेंशन के रिगार्डिंग कोई एग्रीमेंट है या इनकॉर्पोरेशन है, उसकी कंडीशनल क्या कंडीशंस क्या क्या हैं, उसकी एक्सेप्टेंस की अथॉरिटी के ऊपर ये जो कस्टम्स होती हैं उनको यहाँ पर conventional custom कहते हैं। I hope कि आपको ये मीनिंग है जो समझ में आ गया होगा। तो गाइज I hope कि आपको ये आज की वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग लगी होगी। आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। ऐसी ही और वीडियो चाहिए तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि जब भी नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और हाँ, प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। यहाँ पर सब्सक्राइब रेट बहुत ही कम है as per the YouTube analytics. और अपने दोस्तों वोस्तों के साथ में शेयर करता रहा करो यार, ताकि उनका भी कुछ भला हो। And thanks for watching, keep learning.